Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. आज हमारा चैप्टर रहेगा राजस्थान के त्योहार। तो जैसे मेलों के बारे में हमने पढ़ा, उसी तरीके से त्योहारों के बारे में हम पढ़ेंगे। तो राजस्थान का जो art and culture है वो बिल्कुल फैक्चुअल है। आप लोगों को यहाँ पर लर्न बहुत ज़्यादा करना है, ठीक है। जो फैक्ट है इनको ध्यान में रखना है, याद करना है, यही एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो कहानियाँ होती हैं, कथाएं होती हैं, उनके बारे में तो नहीं पूछते हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे कि त्योहारों की बात कर लें तो पूछा जाएगा, कोई भी त्योहार, मान लीजिए होली का त्योहार जो है वह किस माह मनाया जाता है, ठीक है, और कहाँ की लठमार होली जो है वो प्रसिद्ध है। इस तरीके के क्वेश्चन इस चैप्टर में से पूछा जाएगा, ठीक है। तो त्योहार जो है वो देखिए एक साल में बहुत सारे त्योहार जो है वो हम लोग मनाते हैं। तो हम सभी जानते हैं कि भारत जो है वो विविधताओं से भरा देश है। यहाँ पर सभी धर्मों के लोग रहते हैं। तो कोई ना कोई त्योहार तो हर महीने आता ही रहता है और लगभग पूरा साल जो है वो त्योहारों से ही भरा रहता है। तो त्योहारों का मतलब ही क्या होता है? खुशियां आना। मान लीजिए होली आ रही है, दिवाली आ रही है या कोई और त्योहार आ रहा है, और हम क्या करते हैं कि हम अपने घर जाएंगे, ऐसा मन में विचार लेकर आते हैं, छुट्टियां मनाएंगे, परिवार के लोगों के साथ मिलेंगे और थोड़े समय के लिए हमें अपने काम से फुर्सत भी मिल जाएगी, तो हम वैसे ही खुश हो जाते हैं। दूसरा, हम अपने परिवार के साथ मिलते हैं तो और भी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। तो ऐसे त्योहार जो है उसमें खुशियां जो है वो दुगनी हो जाती हैं। तो राजस्थान की यदि बात करें तो यहाँ पर एक कहावत जो है वो प्रचलित है कि सात बार न्यो त्योहार, यानी कि यहाँ पर वार सात है, एक हफ्ते में सात दिन है, लेकिन यहाँ त्योहार जो है वह नौ मनाए जाते हैं। तो इतने ज्यादा त्योहार जो है यहाँ पर मनाए जाते हैं, ठीक है। तो क्यों मनाते हैं यह त्योहार जो है, या कहीं भी त्योहार क्यों मनाए जाते हैं? लोग अपनी खुशी को जाहिर करने के लिए भी मनाते हैं, कोई मौसम परिवर्तन हो तब भी मनाते हैं, या फिर गांव में देखें तो जो किसान है उसकी फसल जब पक जाती है और कटने के लिए तैयार रहती है तो कटाई के बाद जो है वो त्योहार मनाता है। तो ये उत्सव, त्योहार, मेले जो हैं सांसारिक उलझनों में फंसे लोगों को कुछ समय के लिए शांति प्रदान करते हैं, ठीक है। तो चलिए इनको ही हम पढ़ने वाले हैं। थोड़ा सा हम ये देखेंगे कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार हमारे बारह माह आते हैं, ठीक है। तो वो कौन-कौन से आते हैं, इनको बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से एकदम सीक्वेंस वाइज में आप लोगों को ये याद रखने हैं। इन्हीं से संबंधित जो है वो आपको यहाँ पर त्योहार जो है याद रखने पड़ेंगे कि कौन सा त्योहार जो है वो किस माह में आता है।
तो देखिए सबसे पहले है चैत्र, वैसाख, जेठ, आषाढ़, श्रावण, भादो, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फागुन। तो ये बारह माह है हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग। तो ये चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी बहुत अच्छे से। बार बार इनको बोलेंगे जिनको याद नहीं है, चैत्र, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, मार्ग, पौष, माघ और फागुन, ऐसे आप याद रखेंगे, ठीक है। तो थोड़ा जानिए कि चैत्र जो है वह मार्च और अप्रैल का जब माह आता है, इनको तो आप अच्छे से जानते ही हैं, तो उस वक्त हिंदू कैलेंडर के अनुसार कौन सा माह चल रहा होता है? चैत्र माह, ठीक है। अप्रैल मई में बैसाख माह, मई जून जब बहुत तेज गर्मी पड़ती है, भीषण गर्मी पड़ती है, तो कहते भी हैं कौन सा माह चल रहा है? जेठ का, ज्येष्ठ माह चल रहा है। जून जुलाई में आषाढ़ माह, जुलाई अगस्त में श्रावण यानी कि जब क्या मनाते हैं? रक्षाबंधन मनाते हैं। अगस्त सितंबर भादो, सितंबर अक्टूबर में आश्विन या आसोज भी कहते हैं। अक्टूबर नवंबर जब क्या मनाते हैं हम? दीपावली मनाते हैं। तो कुछ त्योहार तो हम इनसे भी ध्यान में रख सकते हैं कि अक्टूबर नवंबर में दीपावली आती है, तो उस वक्त कौन सा माह चलता है हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग? कार्तिक माह, ठीक है। तो ऐसे भी याद रख सकते हैं। नवंबर दिसंबर में माघ, दिसंबर जनवरी में पौष, जनवरी फरवरी में माघ और फागुन में फरवरी मार्च, जब हम मनाते हैं फागुन के माह में होली। तो एक तो यहाँ पर ये ध्यान रखने हैं। दूसरा जो है क्या ध्यान रखना है? कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष, जो कि बार-बार आएगी। तो कृष्ण पक्ष होता है घटते चांद का पखवाड़ा, तो पूरा चांद होता है और धीरे-धीरे जो है वह घटते क्रम में चलता है। तो पंद्रहवें दिन क्या हो जाती है? अमावस हो जाती है, ठीक है, अंधेरा छा जाता है, चांद जो है वह छिप जाता है, तो क्या कहते हैं? अमावस आ गई। तो जब चांद जो है घटते चांद का पखवाड़ा होता है तो उसे कहते हैं कृष्ण पक्ष, और बढ़ते चांद का पखवाड़ा उस वक्त होता है शुक्ल पक्ष। और इसी दौरान जो है धीरे धीरे चांद जो है वो बढ़ता चला जाता है और पंद्रहवें दिन क्या आ जाती है? पूर्णिमा आ जाती है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले त्योहार जो है राजस्थान के त्योहार हम देख रहे हैं, जिसमें राजस्थान में एक कहावत है कि तीज त्योहारा बावरी ले डूबी गणगौर, यानी कि त्योहारों के चक्र की शुरुआत श्रावण माह में जो तीज होती है, छोटी तीज, तो उससे मानी जाती है और अंत जो है गणगौर से माना जाता है। तो राजस्थान के संबंध में एक तो ये याद रखें कि त्योहारों के चक्र की शुरुआत होती है छोटी तीज से, जो श्रावण माह में आती है, और अंत होता है गणगौर से, ठीक है। तो चलिए पढ़ेंगे सबसे पहले छोटी तीज। छोटी तीज जिसे श्रावणी तीज भी कहते हैं, सावन में ही आती है। शुक्ल पक्ष की तृतीया को हम छोटी तीज मनाते हैं। तो तीज के साथ त्योहार का आगमन हो जाता है और गणगौर के साथ हो जाती है समाप्ति, ठीक है। तो ये दोनों बातें तो आप ध्यान में रखेंगे ही, तीज के साथ त्योहारों का आगमन और गणगौर के साथ समाप्ति। तो यहाँ तक आपको सारी चीजें याद भी हो गई होंगी। जयपुर में तीज माता की सवारी निकाली जाती है, ठीक है। जयपुर में तीज माता की सवारी निकाली जाती है। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन जो है वह पूछा भी गया है। तो देखिए, महिलाओं का तो सबसे प्रिय त्योहार है छोटी तीज, और ये भी कहते हैं कि जब किसी का विवाह हो जाता है तो उस जो विवाहित स्त्री होती है उसे ससुराल में ना रहकर उसे पीहर भेज दिया जाता है, क्योंकि कहा जाता है कि पहली तीज पर सास और बहू एक साथ नहीं रहेंगी, तो इसीलिए ससुराल पक्ष से बहू को उसके पीहर भेज दिया जाता है। इस दिन जो है हाथों पाँव में मेहंदी जो है वो लगाई जाती है, श्रृंगार किया जाता है और गीत वगैरह ये भी गाए जाते हैं। पेड़ों पर झूला डालकर जो है झूला भी जाता है। तो जो लड़कियां हैं वो तो इस त्योहार से बहुत अच्छे से परिचित हैं। और जो गुलाबी नगर जयपुर है उसका तीज का त्योहार जो है वो बहुत प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखिए, रक्षाबंधन, नारियल पूर्णिमा भी इसे कहते हैं, ठीक है। रक्षाबंधन को नारियल पूर्णिमा भी कहते हैं और श्रावण मास की पूर्णिमा को रक्षाबंधन का त्योहार मनाया जाता है। तो ध्यान में रखेंगे, रक्षाबंधन का त्योहार कब मनाया जाता है? सावन में। इस दिन बहन जो है वो भाई को राखी बांधती हैं और भाई जो है बहन को क्या देते हैं? बदले में उपहार देते हैं। नेक्स्ट देखिए, सावन में ही मनाया जाने वाला त्योहार है नाग पंचमी। तो नाग पंचमी नाम से ही पता लग रहा है, नागों की होगी पूजा। और सावन की जो पंचमी है, कौन सी? कृष्ण पंचमी। तो इस दिन मनाते हैं नाग पंचमी। नागों की पूजा की जाती है और श्रावण कृष्ण पंचमी को नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है, ठीक है। खीर वगैरह बनाई जाती है और नाग बनाकर जो है उनकी पूजा जो है इस दिन की जाती है। तो हमें तो एग्जाम के अकॉर्डिंग ही इन चीजों को याद रखना है कि त्योहार जो है यह कौन से माह में मनाया जाता है और कौन सी तिथि को मनाया जाता है और इस दिन किसकी पूजा की जाती है।
अगला देखिए, बड़ी तीज या जिसे बूढ़ी तीज भी कहते हैं, जिसे सातुड़ी तीज भी कहते हैं और जिसे कजली तीज भी कहते हैं। तो एक तो ये चारों नाम याद रखें, बड़ी तीज, बूढ़ी तीज, सातुड़ी तीज और कजली तीज। तो एक तो हमने देखा कि तीज का त्योहार जो है पूरे राजस्थान में सावन माह में मनाया जाता है, वह होती है छोटी तीज। और ये कौन सी है? बड़ी तीज। और यह भाद्रपद कृष्ण तृतीया को मनाई जाती है। कजली तीज बूंदी की प्रसिद्ध है। कहाँ की प्रसिद्ध है? बूंदी की प्रसिद्ध है। वहीं पर जो गुलाबी नगर जयपुर में छोटी तीज का त्योहार प्रसिद्ध है, ठीक है। और ये एग्जाम में कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि कजली तीज जो है कहाँ की प्रसिद्ध है। तो बच्चे क्या सोचते हैं, तीज ही तो है यह है, तो कहाँ की प्रसिद्ध होगी? जयपुर की प्रसिद्ध होगी। तो ऐसा करके वो कर देते हैं गलत। तो कजली तीज तो बूंदी की प्रसिद्ध है और वहीं पर जो श्रावण की तीज है वह जयपुर की प्रसिद्ध है, ठीक है। इस चीज को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट त्योहार है हल छठ। हल छठ जो कि भाद्रपद कृष्ण षष्ठी को मनाया जाता है और इस दिन श्री कृष्ण के जो बड़े भाई हैं बलराम जी, इनका जन्म हुआ था। तो इस दिन क्या मनाते हैं? हल छठ का त्योहार। कब मनाया जाता है? भाद्रपद कृष्ण षष्ठी को। तो बड़े हैं तो बड़े का जन्म पहले हुआ और उसके बाद हुआ कृष्ण जी का जन्म। ऐसे भी याद रखें, यदि आप भूल जाते हैं तो भाद्रपद कृष्ण षष्ठी को हुआ किसका जन्म? बलराम जी का। उसके बाद भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को किसका जन्म हुआ? कृष्ण जी का जन्म, ठीक है। जाम्भो जी का जन्म भी इसी दिन हुआ था। भादों की कृष्ण अष्टमी को जाम्भो जी का जन्म हुआ था। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन नाथ द्वारा में मेला लगता है। तो देखिए, सदियों से भारत में कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से मनाया जाता है। आप लोग भी मनाते हैं हर साल। तो यहाँ पर भी एक छोटी सी कहानी है जो आप जानते भी हो कि जो कंस था उसने बहुत सारे जो है अत्याचार किए थे और उनके अत्याचारों को सहा था उनकी बहन देवकी ने। तो देवकी की आठवीं संतान के रूप में भगवान श्री कृष्ण जो है वो जन्म लेते हैं। किस दिन लेते हैं ये? कृष्ण पक्ष की अष्टमी को, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो जो भगवान जो है पृथ्वी को कंस के आतंक से मुक्त कराने के लिए यहाँ पर अवतार लेते हैं और इसी वजह से हर साल जो है हम लोग मनाते हैं कृष्ण जन्माष्टमी।
गोगा नवमी तो यह भी भादों में ही मनाई जाती है, गोगा नवमी भाद्रपद कृष्ण नवमी को, और गोगा जी का मेला गोगा मेड़ी में लगता है। तो ये भी याद रखें और आप लोगों ने गोगा जी के बारे में पहले बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ा हुआ है। नेक्स्ट देखिए, बच्छ बारस। भाद्रपद कृष्ण द्वादशी को बछड़े की पूजा की जाती है। तो इस दिन जो है गाय की, बछड़े की जो है वह पूजा की जाती है, ठीक है। और इस दिन जो घर की महिलाएँ जो होती हैं, औरतें जो होती हैं, वो यदि गाय माता की पूजा करती हैं, अर्चना करती हैं, उन्हें रोटी खिलाती हैं, हरा चारा खिलाती हैं, तो उस घर में माँ लक्ष्मी की कृपा तो बनी ही रहती है। उसके साथ में ही उनके परिवार में कभी भी कोई अकाल मृत्यु नहीं होती है, ठीक है। अचानक से मृत्यु नहीं होती है, ऐसा मानते भी हैं और कहते भी हैं कि गाय माता जो है यदि उनकी पूजा कर ली जाती है, उनकी पूजा हमेशा करते हैं यदि, तो उसकी बराबरी जो है कोई देवी देवता, कोई तीर्थ जो है वह भी नहीं कर सकता, ठीक है। गाय माता के दर्शन करने से जो पुण्य मिलता है, तो बड़े-बड़े यज्ञ हैं, दान हैं या ऐसे कर्म जो हैं उनसे भी नहीं प्राप्त हो सकता जो कि गाय माता की पूजा करने से, अर्चना करने से प्राप्त हो जाता है। तो आप भी जानते हो कि जो श्री कृष्ण भगवान थे, उनकी माता जो यशोदा थी, वह भी भाद्रपद कृष्ण द्वादशी को बछड़े, गाय, इनकी जो है पूजा अर्चना जो है विशेष तौर पर किया करती थी। और जो भगवान थे वो खुद भी गायों को लेकर जो है जंगल जंगल फिरते रहते थे, उनको चराते थे और उनकी रक्षा करते थे। तो स्वयं भगवान भी इनकी रक्षा करते थे, तो हम तो क्या हैं, इंसान हैं। तो यदि आप लोग गायों की रक्षा करते हैं, इसमें विश्वास रखते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, करना भी चाहिए। कुछ काम तो इंसान को स्वयं भी करने ही चाहिए। तो उसको ये नहीं सोचना चाहिए कि त्योहार है इस वजह से हम करें, डेली ये काम जो है करना चाहिए। बहुत अच्छी बात होती है जो लोग सुबह गाय को रोटी जो है वो खिलाते हैं। नेक्स्ट देखिए, हरतालिका तीज। यह जो त्योहार है भाद्रपद शुक्ल तृतीया को मनाया जाता है और इस दिन शिव पार्वती की पूजा की जाती है। तो ये जो त्योहार है, ये मानिए कि ये त्योहार जो है करवा चौथ का त्योहार से भी कठिन माना जाता है, क्योंकि करवा चौथ में तो चाँद देखने के बाद व्रत जो है वो तोड़ दिया जाता है, लेकिन इस त्योहार में पूरे दिन निर्जल व्रत किया जाता है और अगले दिन पूजा करते हैं और उसके बाद ही इस व्रत को खोला जाता है। तो ये व्रत जो है करने वाली जो औरतें होती हैं वो ऐसा मानते हैं कि जो पार्वती जी हैं उनके समान जो है उनको सभी सुख जो है वो मिल जाते हैं, ऐसा माना जाता है। तो सबसे पहले जो है इस व्रत को माता पार्वती ने भगवान शंकर के लिए किया था।
तो इसी वजह से ये चीज़ जो है वो चली आ रही है और इस दिन व्रत करने वाली जो औरतें होती हैं, वो सुबह जल्दी जग जाती हैं, नहा धोकर जो है श्रृंगार वगैरह कर लेती हैं और फिर जो है पूजा अर्चना करती हैं और पूरे दिन जो है भजन, गीत जो है वो गाए जाते हैं, रात में जागरण किया जाता है और उसके बाद जो है शिव पार्वती की कथा सुनी जाती है। तो इस तरीके से ये त्योहार जो है वो मनाया जाता है। लेकिन फिर भी मैं बार बार ये बोलती हूँ, कथा जो होती है, कहानी जो होती है, वो एक माध्यम होता है याद रखने का। लेकिन हमें याद क्या रखना है कि हरतालिका तीज जो है वो भाद्रपद शुक्ल तृतीया को मनाई जाती है और भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा इसमें की जाती है। नेक्स्ट त्योहार है गणेश चतुर्थी। भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मनाई जाती है गणेश चतुर्थी। इस दिन रणथंभौर में गणेश जी का मेला लगता है। तो गणेश चतुर्थी कब मनाई जाती है? भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए ऋषि पंचमी। तो एक तो पंचमी तिथि को मनाई जाएगी, भाद्रपद शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है ऋषि पंचमी। इस दिन जाने अनजाने में हुए पापों को धोने हेतु व्रत होता है और इस दिन माहेश्वरी समाज में रक्षाबंधन मनाया जाता है। तो ध्यान में रखें, ऋषि पंचमी का त्योहार जो है भाद्रपद शुक्ल पंचमी को मनाया जाता है और माहेश्वरी समाज में इस दिन रक्षाबंधन मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिए राधा अष्टमी। तो कृष्ण जी के जन्म के बाद जो है किनका जन्म होता है? राधा जी का। तो राधा अष्टमी जो है भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को मनाई जाती है। इस दिन सलेमाबाद अजमेर में मेला भरता है तो और इसी दिन राधा जी का जन्म हुआ था। तो कृष्ण जी के बारे में तो ध्यान रखिए कि घटते चाँद के पखवाड़ा यानी कृष्ण पक्ष के समय जो है जन्म हुआ था कृष्ण जी का, ठीक है, भादों की कृष्ण अष्टमी को। और शुक्ल पक्ष में होता है राधा जी का जन्म भाद्रपद शुक्ल अष्टमी। तो शुक्ल और कृष्ण बस इतना ही अंतर है और इसको याद भी रख पाएँगे। कृष्ण जी जो है वो सांवले थे तो याद रख पाएँगे कृष्ण अष्टमी को। नेक्स्ट देखिए तेजादशमी। भाद्रपद शुक्ल दशमी को तेजादशमी का त्योहार मनाया जाता है और इस दिन खेजड़ली वृक्ष मेला लगता है, जो कहाँ लगता है? खेजड़ली गाँव में। और ये कहाँ है? जोधपुर में।
याद रखेंगे, खेजड़ली वृक्ष मेला जो है कहाँ पर लगता है? खेजड़ली गाँव में, जोधपुर में। और इस दिन विश्वकर्मा जयंती भी मनाई जाती है। तेजा दशमी के दिन में इस दिन औजारों की पूजा की जाती है। औजार यानी कि किसी के पास जो है वो बंदूक होती है, बंदूक की पूजा करते हैं, तलवार होती है तो तलवार की पूजा भी की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, देव झुलनी या जिसे जल झुलनी एकादशी भी कहा जाता है, यह भाद्रपद शुक्ल एकादशी को मनाई जाती है और भगवान विष्णु को बेवाड़ में बैठाकर जलाशय में स्नान करवाया जाता है। बेवाड़ क्या है? लकड़ी की मंदिर नुमा आकृति होती है। कैसे किया? भगवान विष्णु को बेवाड़ में बिठाकर जलाशय में स्नान कराया जाता है, ठीक है। इस दिन पुरुष जो है वो क्या करते हैं? व्रत रखते हैं। याद रखेंगे, देव झुलनी के दिन जो है पूछा जा सकता है व्रत कौन करती है, तो महिलाएँ नहीं बल्कि पुरुष जो है इस दिन व्रत करते हैं। नेक्स्ट देखिए, अनंत चतुर्दशी। यह भाद्रपद चतुर्दशी को मनाई जाती है और इस दिन गणेश जी की प्रतिमा का विसर्जन होता है। याद रखें, अनंत चतुर्दशी को गणेश जी की जो प्रतिमा होती है उसका विसर्जन किया जाता है। भाद्रपद चतुर्दशी को यह त्योहार मनाया जाता है। अनंत चौदस कब मनाई जाती है? भाद्रपद चतुर्दशी को। अगला देखिए, भादों में आने वाला त्योहार है श्राद्ध। पूर्णिमा से आश्विन की अमावस्या तक श्राद्ध मनाते हैं। इसी समय कन्याएँ जो है वो सांझियाँ बनाती हैं जो कि माता पार्वती को समर्पित होती है। तो देखिए, हमारे हिंदू धर्म दर्शन के अनुसार जिस प्रकार जिस व्यक्ति का जन्म हुआ है तो उसकी मृत्यु तो निश्चित ही है, या जिसकी मृत्यु हुई है तो जन्म तो उसका निश्चित ही है। तो ऐसे कुछ ही मतलब लोग होते हैं जो कि मोक्ष प्राप्त को जाते हैं। तो पितृ पक्ष में तीन पीढ़ियों तक के जो पिता पक्ष के और तीन पीढ़ियों तक के माता पक्ष के पूर्वजों के लिए तर्पण किया जाता है। तो इनको क्या कहते हैं? पितर कहते हैं, जिसमें दिव्य पितृ तर्पण, देव तर्पण, ऋषि तर्पण और दिव्य मनुष्य तर्पण। तो इसके बाद में लास्ट में पितृ तर्पण किया जाता है। तो जिस तिथि को माता पिता का देहांत हो जाता है तो उसी तिथि को पितृ पक्ष में उनका क्या किया जाता है? श्राद्ध किया जाता है। तो कई बार आप सुनते हैं कि उस व्यक्ति के तो पितृदोष लगा हुआ है। पितृदोष के अनेक कारण होते हैं, जैसे कि परिवार में किसी की अकाल मृत्यु हो जाती है तो व्यक्ति जो है उस पर ध्यान नहीं देता है, या अपने माता पिता या कोई अपने सम्माननीय जो लोग हैं उनका अपमान कर देते हैं और मरने के बाद उनका जो क्रियाक्रम है वो ढंग से नहीं करते हैं या श्राद्ध नहीं करते हैं, तो क्या लग जाता है? पितृदोष लग जाता है, जिससे कि उस परिवार में जो अशांति या फिर बीमारियाँ, संकट या फिर पैसों का अभाव रहना, सुख सुविधाएँ ना होना, ऐसे जो चीजें हैं यहाँ पर आ जाती हैं उस परिवार में। तो इसीलिए कहते हैं कि जो मृत्यु हो जाती है बुजुर्गों की ही, तो उनका श्राद्ध जो है वह करना चाहिए। शास्त्र के अनुसार जो है आत्म शांति के लिए किसी पवित्र तीर्थ स्थान पर जो है वो श्राद्ध करवाया जाना चाहिए। तो आप लोगों ने अपने घर परिवारों में ये चीज जो है वह देखी भी होगी, तो ये परंपरा जो है वह पहले से चली आ रही है, तो इसको सही माना जाता है। कई जो है कह देते हैं कि ये तो बेकार की बातें होती हैं, ऐसा नहीं होता है। हर चीज का जो है वो महत्व होता है। जो चीज बुरी है तो कुछ चीज सही भी है। तो श्राद्ध जो है एग्जाम के अकॉर्डिंग याद रखेंगे कि श्राद्ध भाद्रपद पूर्णिमा से आश्विन की अमावस्या तक मनाया जाता है, ठीक है। तो आज हमने दो माह के बारे में जाना, एक तो सावन माह में आने वाले त्योहार और दूसरे भादों में आने वाले त्योहार। तो सावन में आने वाले त्योहार जो है वो कौन-कौन से थे, एक बार मैं आपको बता देती हूँ। एक तो छोटी तीज था, उसके बाद रक्षाबंधन का त्योहार आया, नाग पंचमी, तो ठीक है, तीन त्योहारों के बारे में जाना। फिर हमने भादों में देखा कि बड़ी तीज जिसे बूढ़ी तीज कहते हैं, कजली तीज कहते हैं, हल छठ का त्योहार, कृष्ण जन्माष्टमी, राधा अष्टमी, ऋषि पंचमी, हरतालिका तीज, गणेश चौथ, गोगा नवमी, ठीक है। तो ये भादों में आने वाले त्योहार थे। और लास्ट हमने श्राद्ध के बारे में पढ़ा कि भाद्रपद पूर्णिमा से आश्विन की अमावस्या तक श्राद्ध मनाया जाता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम आश्विन माह में आने वाले त्योहारों के बारे में पढ़ेंगे। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके ही पढ़ेंगे, जिससे कि आपको ये चीज़ें जो है अच्छे से याद हो जाएं। आपका काम ये है कि आपको ये आज ही ये चीज़ें जो है अच्छे से याद कर लेनी है। तो याद रखिए राजस्थान का जो art and culture है तो इसमें जो फैक्ट है वो आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.